नमस्कार, Education 360 Degree में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है हम आज के इस वीडियो में जानेंगे भारतिय प्रधान मंत्री के बारे में कि भारतिय प्रधान मंत्री की नियुक्ति किस प्रकार से की जाती है भारतिय प्रधान मंत्री को कौन-कौन सी शक्तियां प्राप्त हैं और वो कौन-कौन से कार्य करता है साथ ही साथ हम आज की वीडियो में ये जानेंगे कि भारतिय प्रधान मंत्री की सम्विधाने की स्तिति क्या है चले शुरू करते हैं, सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि भारतिय परधान मंत्री की नियुक्ति किस प्रकार होती है देखें, भारतिय समिधान के अनुच्छेत 74 में कहा गया है कि रास्टपती को सहायता एवं सलाह देने के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका प्रमुख प्रधान मंत्री होगा और रास्टपती इसकी सलाह के अनुसार ही कारे करेगा कहने का अर्थ यह है कि रास्टपती संग की कारेपालिका से सम्मंदित जितने भी कारे करता है उन सभी कारेओं को करने के लिए रास्टपती को सहायता देने के लिए उन कारेओं में रास्टपती को सलाह देने के लिए एक मंत्री परिशद होती है जिसका प्रमुख प्रधान मंत्री कहलाता है और इनके सलहा के अनुसार ही रास्टपती संग की कारेपालिका से सम्मंदित सभी प्रकार के कारे करता है इसके बाद भारतिय प्रधान मंत्री को लेकर अनुचेत 75 में ये कहा गया है तीन बातें यहां दी गई है अनुछेत 75 के अंदर ध्यान रखेगा तीन बातों का जिक्र किया गया है अनुछेत 75 में सबसे पहली बात भारतिय परधान मंत्री की न्यूकती रास्ट पती करेगा बहुत important बात है कि भारतिय परधान मंत्री की न्यूकती रास्टपती करता है और second बात भारतिय परधान मंत्री की सलह पर अन्य मंत्रियों की न्यूकती रास्टपती करेगा जो की रास्टपती के परसाथ परियंत पद धारण करेंगे इसके बाद अनुच्छे 75 में तीसरी बात जो सबसे important है वो ये दी गई है कि संपून मंत्री परिशद लोगसभा के परती सामुहिक रूप से उत्तरदाई होगी। तीसरी बात परिशद लोगसभा के परती सामुहिक रूप से दरदाई होती है। इसके बाद देखें संसदिय जो विवस्था है हमने संसदिय विवस्था ब्रिटेन से अडॉप्ट की है और हमने इस पार्लेमेंटरी फॉर्म अफ सिस्टम के अंदर परधान मंतरी की जो नियुक्ति की जाती है उसका तरीका क्या है देखें जब लोगसभा चुनाओ भारत क अपने जीते हुए लोगों में से किसी एक को अपना नेता बनाते हैं जिसे हम बहुमत प्राप्त दल का नेता कहते हैं और उस नेता को ऐजा परधान मंतरी नियुक्ति किया जाता है रास्टपती के द्वारा यदि देखें लोगसभा में कोई एक पार्टी है एक ऐसा दल ह जिसे बहुमत प्राप्त हो गया है उसने अपना एक लीडर चुन लिया है बहुमत प्राप्त दल का नेता जो कह रहे हैं हम यहां उसे चुन लिया है अब वो रास्टपती के पास जायेगा और यह कहेगा कि भाई देखें हम बहुमत प्राप्त कर लिया है हमने और हमारी सर धारित किया जायेगा जब लोगसभा में उसे अपना बहुमत साबित करना होगा और प्रधान मंतरी जो बहुमत प्राप्त दल का नेता है वो लोगसभा में अपना बहुमत जब साबित करता है और पूर्ण रूप से सफल हो जाता है उस बहुमत को साबित करने में तो किये जाते हैं उन सभी कार्यों को परधान मंत्री अकेला नहीं कर सकता है इसलिए अपनी मदद के लिए वो कुछ अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और उस अन्य मंत्रियों की नियुक्ति में रास्टपती को सलह देता है कि किस व्यक्ति को कौन सा मंत्राले देना है लेकिन अगर ऐसी कंडिशन आ जाती है जब हंग असेम्बली का मतलब किसी भी राजनेतिक दल को लोगसा भामे को इस पस्ट बहूमत ही ना मिले तो ऐसी स्थिती में रास्टपती की स्वविवेक की जो शक्तियां है वो जागरित हो जाती है और र राजनेतिक पार्टी को कह सकता है और अगर ऐसी सिचुएशन आती है कि किसी भी दल को स्पस्ट बहूमत नहीं है और रास्टपती ने सरकार बनाने के लिए किसी दल को मौका दिया है तो ऐसी स्थिती में जो बहूमत प्राप्त दल का नेता है उस दल का नेता एक महीने के अंदर विश्वासमत हासिल करेगा और साथ ही साथ अपना बहुमत लोगसभा में साबित करेगा तो ये हमारे यहां भारतिय संसदिय दिवस्था में बहुमत प्राप्त दल के नेता को परधान मंतरी नियुक्त करने का एक तरीका है और साथ ही साथ मैंने आपको जिक्र करके बता दिया है कि किस तरीके से यदी कोई हंग असेमली की सिचुएशन बनती है अर्थार्थ किसी भी दल को यदी स्पस्ट बहुमत नहीं प्राप्त होता है तो ऐसी इस्तिती में रास्टपती स्वविवेक का इस्तमाल करके किसी भी राजनितिक दल को सरकार बनाने के लिए आ राज्य सभा का सदस्य हो ऐसी पोजिशन में ऐसे व्यक्ती को भी परधान psychiat के तोर पर नियुक्त किया जा सकता है लेकिन यहाँ कंडीशन क्या है जो सर्वच न्यायले ने निर्ने दिया उसमें condition यह रखी गई है कि ऐसे व्यक्ती को जो की संसद का सदस्य नहीं है और कहने का अर्थ यह है कि यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जो संसद सदस्य नहीं है और प्रधान मंत्री के पद पर न्यूक्त कर दिया गया है तो उसे 6 महीने के अंदर या तो राजय सभा की सदस्यता प्राप्त करनी होगी या लोग सभा का चुनाव लड़कर लोग सभा का सदस्य बनना होगा और ऐसी situation का example हमारे यहां सन 1966 में पहली बार आया जब इंदरा गांदी पहली बार प्रधान मंत्री बनी थी 1966 में तो उस समय वो संसद की सदस्य नहीं थी दोनों सदनों में से किसी की भी सदस्य नहीं थी इसके बाद 1996 में देवगोडा की सरकार बनना 2004 में डॉक्टर मनमोहन सिंग का प्रधान मंत्री पदपर नियुक्त होना ये इसी तरह के उधारण है कि ये लोग उस समय संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे तो ये हमारे यहां हमारी संसदिय व्यवस्था में भारतिय संसदिय व्यवस्था में प्रधान मंत्री की न कौन कौन सी शक्तियां प्राप्त हैं। हम भहुमत प्राप्त दल के सभी जीते हुए लोग अपने में से किसी भी एक व्यक्ति को अपना नेता चुनते हैं। है प्रधान मंत्री की जो मर्जी है वो सबसे जादा काम करती है। अपनी इच्छा से अपनी मर्जी से अपने आप अन्य मंत्रियों की नियुक्ति नहीं कर सकता है। तो मंत्री परिशत के संबंद में सबसे महतपून जो कारेव भारत के प्रधान मंत्री को प्राप्त है वो है प्रधान मंत्री की सिफारिश पर रास्टपति के द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। इसके बाद मंत्री परिशत के संबंद में दूसरा जो कारेव भारत के प्रधान मंत्री को प्राप्त है वो है कि भारत का प्रधान मंत्री मंत्रियों को विभिन मंत्राले आबंटित करता है। पर बहुत अच्छा कारे कर सकते हैं उन्हें स्वास्त मंत्राले की जानकारी बहुत जादा है तो ऐसी पोजीशन में प्रधान मंत्री उन्हें स्वास्त मंत्राले दे सकते हैं। यदि पर्धान मंत्री को ऐसा लगता है कि Mr. Y. ग्रह मंत्राले को बहुत अच्छे से समाल सकते हैं, तो पर्धान मंत्री अपने स्वविवेक से उन्हें ग्रह मंत्राले आबंटित कर सकता है. साथी साथ प्रधान मंत्री को ये पावर भी है यदि कोई भी मंत्री यदि अपना कारे सही प्रकार से नहीं समाल पा रहा है तो उसके मंत्राले में फेर बदल कर सकता है यदि किसी मंत्री के कारे को देखते हुए प्रधान मंत्री नाखोश है या प्रधान मंत्री को ऐसा लगता है कि वो संबंदित मंत्राले का कारे बहुत अच्छे से नहीं समाल पा रहा है तो ऐसी पोजीशन में उसके मंत्राले में फेर बदल कर सकता है उसे पूरी दरह से चे कि वो त्याग पत्र दे और अपने पद से हटे, अपने मंत्राले से हटे, साथी साथ यदि ऐसा नहीं है तो भारत का प्रधान मंत्री ये रास्टपती को बरखास्त करने की सलहा दे सकता है कि निम्न जो मंत्री हैं इस मंत्री को इसके पद से बरखास्त किया जाए, तो ऐसी में भारत के प्रधान मंत्री की जो कार्य और शक्तियां हैं वो बहुत जादा important हो जाती है क्यों क्योंकि प्रधान मंत्री किसी भी मंत्री को त्याग पत्र देने के लिए कह सकता है या त्याग पत्र ना देने के लिए कहे तो सीधे सीधे रास्टपती को उसे बरखास्त करने की भी सलह दे सकता है और रास्टपती ऐसी पोजिशन में उस मंत्री को बरखास्त कर सकता है इसके बाद भारत के परधान मंत्री का अन्यकार्य क्या है देखें वह मंत्री परिशत की बैठक की अध्य साथ ही साथ उसके निर्णेयों को पूरी थरह से प्रभावित भी कर सकता है। देखें इसके अलावा भारत के प्रधान मंत्री को मंत्री परिशत के संबंद में कौन सी शक्ति प्राप्त है। सभी मंत्रालेयों के सभी मंत्रियों के कामों में पूरी तरह से समन्वे बनाये रखने का प्रधान मंत्री पूरी तरह से कार्य करते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यदि मंत्रियों की गतिविदियों को सही प्रकार से नियंत्रित नहीं किया गया, सही प्रकार से उन्हें निर्देशित नहीं किया गया, या उनमें समन्वे नहीं बनाया गया, तो हो सकता है कि कार्य बहुत जादा अच्छा होने के व राप्त है कि यदी भारत के प्रधान मंत्री अपने पद से त्याग पत्र दे देते हैं तो ऐसी पोजीशन में ऐसी इस्तिती में पूरे मंत्री मंदल को वो बरखास्त कर सकता है यानि कहने का अर्थ यह है कि यदी भारत के प्रधान मंत्री ने अपने पद से अपना त्याग पत्र दे दिया है तो मंत्री मंडल पूरा का पूरा एक साथ बरखास्ट हो जाता है क्योंकि वो लोकसभा के पर्ती पिधाईका के पर्ती सामोही क्रूप से उत्तरदाई होता है। तो ये भारत के प्रधान मंत्री की कार्य और शक्तियां थी जो की मंत्री परिशद से संबंदित हैं, इसके अलावा भारत के प्रधान मंत्री को कुछ अन्य कार्य और शक्तियां प्राप्त हैं, जो की रास्टपती के संबंद में हैं, रास्टपती के संबंद में भारत के प् मंत्री परिशद के बीच की कड़ी होता है यहां बहुत ही जादा इंपोर्टेंट कारे है भारत के परधान मंत्री का कि यदि किसी भी परकार का कोई निर्णय मंत्री परिशद लेती है तो उस निर्णय की जानकारी देने का अधिकार रास्टपती को परधान मंत्री का होता ह और यदि रास्टपती किसी भी प्रकार का कोई निर्ने लेता है मंत्री मंडल के किसी कारे पर तो उसकी जानकारी मंत्री परिशद को देने की जिम्मेदारी परधान मंत्री की होती है यानि कहने का तातपर सीदे सीदे यह है कि मंत्री परिशद के कारें में क्या निर्ने लिया गया वो सारी बातें रास्टपती को बताने की जिम्मेदारी परधान मंत्री की है और मंत्री परिशद ने जो कारें पर डिसीजन लिया उस पर रास्टपती का क्या कहना है चेद 78 के द्वारा रास्टपती और मंत्री परिशद के बीच में एक कड़ी के रूप में काम करता है, एक लिंक के रूप में काम करता है। प्रधानमंत्री सला देता है कहने का त рассказыв सिदह सिदह यह है कि यदि भारत के रास्टपती के द्वारा भारत के महाने आयवादी को या महाने अंत्रक लेखा परिक्षक को संगलोग से वायोग के अध्यक्षा उसके सदस्यों की नियुक्ती की जाएगी या चुनाव आयुक्तों की नियुक्ती की जाएगी या वित्वायों के अध्यक्षा और उसके सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी तो इन सभी नियुक्तियों में रास्टपती अपने विवेक का इस्तमाल नहीं करेगा रास्टपती परधान मंत्री से परामर्श करेगा और जैसा परधान मंत्री चाहेंगे जिस वियक्ति को इ इन बिभिन वर्णित पदों पर नियुक्ति किसी को देनी है तो प्रधान मंत्री के परामर्ष के अनुसार ही रास्टपती इन बिभिन प्रकार के अधिकारियों की नियुक्ति करता है तो ये भारत के रास्टपती के संबंद में भारत के प्रधान मंत्री के कारे एवं शक्तियां हैं, इसके अलावा भारत के प्रधान मंत्री को संसद के संबंद में भी कुछ शक्तियां प्राप्ते हैं, संसद के संदर्व में भी कुछ शक्तियां प्राप्ते हैं, आए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि भारत के प्रधान मंत्री को संसद के संबंद में कौन कौन सी सक्तियां प्राप्त हैं देखें संसद के संबंद में सबसे पहली बात भारत के प्रधान मंत्री की जो इंपोर्टन है वो ये है कि परधान मंतरी रास्टपती को संसद का सत्र शुरू करने, साथ ही साथ उस सत्र को खतम करने के संबंद में परामर्ष देता है कहने का अर्थ यह है कि यदि संसद का सदन शुरू होना है, सत्र शुरू होना है या संसद का सत्र खतम होना है तो ऐसी स्थिती में रास्टपति अपने हिसाब से संसद का जो सदन है उसको सत्र को शुरू करने या खतम करने के बारे में नीड़न नहीं लेता है क्यूंकि भारत के प्रधान मंत्री ही रास्टपति को परामर्ष देते हैं, सलहा देते हैं या गाइड़ गरते हैं कि कब संस संसद के सत्र को खतम किया जाएगा तो यहां संसद के संबंद में भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियां और कारे उसे बहुत जादा इंपॉर्टेंट बना देती हैं रास्टपती की तुलना में क्यूंकि रास्टपती संसद के सत्र को शुरू करने में या खतम करने में अप प्रधान मंत्री जैसा परामर्ष देगा वैसा ही यहां संसद के सत्र को शुरू करने और संसद के सत्र को खतम करने के मामले में रास्टपती निर्णे प्रधान मंत्री की परामर्ष के अनुसार ही लेता है इसके अलावा देखिए प्रधान मंत्री किसी भी समय लोगसभा को विगटित करने की सिफारिश रास्टपती से कर सकता है। यदि परधान मंत्री को ऐसा लगता है कि लोगसभा का विगठन किया जाना चाहिए, लोगसभा को विगठन किया जाना चाहिए, तो कभी भी, किसी भी समय भारत के परधान मंत्री रास्टपती से ये सिफारिश कर सक भारत के जो प्रधान मंत्री होते हैं वो सरकार की नीतियों की घोशना करते हैं संसद के अंदर यदि संसद का सत्र चल रहा है तो प्रधान मंत्री चूकी सरकार के हैड होते हैं प्रधान मंत्री सरकार के मुखिया होते हैं ऐसी पोजीशन में यदि सरकार किसी भी प्रकार की क भारत के प्रधान मंत्री की होती हैं इसके अलावा भारत के प्रधान मंत्री को कुछ अन्य शक्तियां और कारे भी प्राप्त हैं कुछ अन्य कारे और शक्तियां प्राप्त हैं जैसा कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं इतनी सारी शक्तियों को इसके अलावा जो अन्य शक्तिय यहां भारत के प्रधान मंत्री को प्राप्त हैं उन पर अब हम चर्चा कर लेते हैं देखें भारत के प्रधान मंत्री नीती आयोग के अध्यक्ष होते हैं साथी साथ नीती आयोग के अध्यक्ष होने के बाद वो रास्टिय एक्ता परिशद अंतराज्य परिशद रास्टिय जल संसाधन परिशद का भी हैड होता है कहने का अर्थ यह है कि जो नीती आयोग है जिसकी स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई है योजना आयोग को खतम करके नीती आयोग की स्थापना की गई है प्रधान मंत्री उस नीती आयोग के अध्यक्ष होते हैं, साती सात रास्टिय एकता परिशद के अध्यक्ष होते हैं, और अंतर राज्य परिशद, रास्टिय जल संसाधन परिशद के भी प्रधान मंत्री अध्यक्ष होते हैं, इन सभी आयोगों की इन सभी परिशदों की अ कहने का आर्थ यह है कि भारत की विदेशनीती किस प्रकार की होगी भारत की विदेशनीती किस प्रकार से कारे करेगी इस संदर्व में परधान मंत्री के नेने परधान मंत्री के द्वारा लिये गए नेने बहुत ही जादा महत पून होते हैं और परधान मंत्री ही रास्ट की देश की विदेशनीती को पून रूप से मूर्त रूप देने में बहुत महत पून भूमिका निभाते हैं यानि जैसा उनके विचार हैं जैसे उनकी सोच है उस सोच के अनुसार ही विदेशनीती मूर्त रूप में आ पाती है इसलिए यहाँ अन्य शक्तियों में यह बात कही गई है कि प्रधान मंत्री देश की विदेश नीती को मूर्त रूप देने में बहुत ही महतुपून भूमिका निभाता है। आपात कालीन कोई परिस्तिती बनती है तो वो आपदा प्रबंधन के प्रमुग होते हैं। इसी कोई परिस्तिती बनती है जो बहुत ही आपात काल के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो तो ऐसी इस्तिती में राजनितिक इस्तर पर जो भारत के प्रधान मंत्री होते हैं। आपदा प्रबंधन के प्रमुख होते हैं। वो क्या जमेदारिया हैं? वो बिभिन राज्यों के बिभिन वर्गों के लोगों से मिलता है और उनकी समस्याओं के संबंद में ग्यापन प्राप्त करता है। उन लोगों की क्या क्या समस्याओं हैं और उन समस्याओं का ग्यापन प्राप्त करते हैं उनकी समस्याओं को सुनते हैं। यह शक्ति प्राप्त है कि भारत के प्रधान मंत्री केंदर सरकार के प्रमुख प्रवक्ता हैं। कि संग की कारेपाले का अर्थारत केंदर सरकार से संबंदित किसी भी प्रकार का कोई नीतिकत निर्ने यदि लिया गया है। तो उसकी जानकारी देने की पूरी जिम्मेदारी भारत के प्रधान मंत्री की होती है। और भारत के प्रधान मंत्री केंदर सरकार के द्वारा लिये गए सभी निर्नेओं को भारत के लोगों तक पहुँचाते हैं। जानकारी केंदर सरकार के प्रमुख होने के नाते वो जनता को प्रधान करें। इसके अलावा भारत के प्रधान मंत्री को एक अन्य शक्ती और प्राप्थ है कि वो सब्ताधारी दल के नेता होते हैं। कार्य करने के लिए उन सभी की जानकारी सभी लोगों को भारत के सभी लोगों को संसद को होनी चाहिए ऐसा भारत के प्रधान मंत्री को कार्य प्राप्त है उसको शक्तियां प्राप्त है देखें इसके अलावा जिस प्रकार से भारत के रास्टपती सेनाओं के मुखिया होते हैं इसी प्रकार से भारत के प्रधान मंत्री सभी सेनाओं के राजनेतिक प्रमुख होते हैं देखें भारत के रास्टपती तीनों सेनाओं के अध्यक्ष होते हैं लेकिन जो परधान मंत्री हैं वह सेनाओं के राजनीतिक प्रमुख होते हैं और सेनाओं को राजनीतिक इस तरपर क्या करना है किस प्रकार से डील करना है ये उनके राजनीतिक प्रमुख की जिम्मेदार प्रधान मंतरी के कारे और शक्तियों में ये अन्य शक्तियां भारत के प्रधान मंतरी को प्राप्त हैं। प्रधान मंतरी को प्रधान मंतरी को प्राप्त हैं। कि वो समान है, सभी समान लोगों के बीच में, सभी एक जैसे लोगों के बीच में एक first preference वाले व्यक्ति हैं। कि संग्या दी है। इसके बाद एक अन्य विद्वान, हरबर्ट मेरिसन ने ये कहा है कि परधान मंतरी सरकार के मुखिया के रूप में सबसे प्रमुख होते हैं। इसलिए परधान मंतरी सबसे जादा important बन जाते हैं, सबसे जादा प्रमुख बन जाते हैं। इसके अलावा एक अन्य विद्वान, सर विलियम वर्नेट हार्ट कोर्ट ने उन्हें तारों के बीच चंद्रमा की संग्या दी है। का ये मानना हैं कि परधान मंतरी देखें, जिस तरीके से रात के समय में हम तारों को चमकते हुए देखते हैं, हमें तारे बहुत जादा अच्छे लगते हैं, लेकिन उन तारों से भी जादा सुन्दर कोई चीज यदी आकाश में दिखाई देती है, तो वो होता है चंद् की संगया, सर विलियम वरनेट हार्ट कोर्ट ने भारत के परधान मंतरी को दी है, उनका कहने का अतात पर्य यह है, कि उनके मंतरी मंडल के लोग और लोगसभा के अन्य सदस्य तारों के समान हैं, और परधान मंतरी उन से जादा चमकते हुए एक चंद्रमा है, इसलिए सर वरनेट हार्ट कोट ने भारत के प्रधान मंत्री तारों के बीच चंद्रमा की संग्या दी है देखें इसके अलावा जैनिंग्स ने ये कहा है एक अन्य विद्वान जैनिंग्स ने ये कहा है परधान मंत्री सूर्य के समान है जिसके चारो और ग्रह परिब्रमन करते हैं ग्रह घूमते हैं यानि परधान मंत्री एक सूर्य है जो एक जगा हैं स्थिर हैं उसके बाद चारो और बाकी के लोग बाकी के मंत्री बाकी के मंत्री परिशत के सभी लोग और लोग सभा के अन्य सदस्य परिभ्रमन करते हैं और सारी की सारी चीजें उनके आसपास ही परिभ्रमन करती हैं आसपास उनके घूमती हैं इसके अलावा लास्की ने ये माना है कि परधान मंत्री सरकार का केंदर बिंदू होते हैं इनका कहने का अर्थ यह था लास्की का कि परधान मंत्री सरकार का केंदर बिंदू है बहुत important बात यहां लास्की ने बोली है भारत के परधान मंत्री के बारे में इसके अलावा मुन्रो ने माना है कि परधान मंत्री राज्य की नौका का कप्तान है अर्थार्थ राज्य एक नौका के समान है और परधान मंत्री उसके कप्तान है यानि कप्तान जिधर उस नौका को ले जाएंगे राज्य को जिधर ले जाएंगे वही राज्य चला जाएगा तो ऐसा मुन्रो का मानना था मुन्रो ने हाँ बिलकुल सही संग्या दी है परधान मंत्री को कि परधान मंत्री राज्य की नौका का कप्तान है इसके अलावा अंत में रैमजे मियोर ने परधान मंत्री को राज्य के जहाज का मल्ला कहा है रैमजे मियोर का ये मानना था कि परधान मंत्री जो है वो राज् राज्य का जाहज जिदर चाहे उधर जाएगा जैसा परधान मंत्री चाहेंगे उसी दिशा में राज्य का जाहज मुड़ जाएगा तो ये भारतिय परधान मंत्री की इस्तिती थी जिसमें रैमजे मियोर ने ये कहा कि परधान मंत्री राज्य के जाहज के एक मलहा के रूप में भूमिंगा निभाते हैं और राज्य के जाहज को जैसा परधान मंत्री चाहेंगे जिस दिशा में चाहेंगे उस दिशा में ले जा सकते हैं तो ये भारत के परधान मंत्री की इस्तिती थी उमीद करता हूँ आपको भारत के परधान मंत्री की इस्तिती उसके कार्य और प जनकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, धन्यवाद.